Hello friend, welcome to my channel study table. So आज की इस वीडियो में लुसेंट से भूगोल के 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ स्थित है? बंगाल की खाड़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? इसका उत्तर होगा सैंडल पीक। अगला क्वेश्चन है, अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों की मुख्य विशेषता क्या है? इसका उत्तर होगा सभी द्वीप प्रवाल उद्गम के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरावली पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? इसका उत्तर होगा गुरु शिखर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदम का पुल किन दो देशों के मध्य स्थित है? इसका उत्तर क्या होगा? भारत और श्रीलंका के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवो जनजाति किस राज्य से संबंधित है? इसका उत्तर होगा असम से। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी कहाँ है? इसका उत्तर होगा फुर्सतगंज, उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, ईश्वर का निवास स्थान किस नगर को कहा जाता है? इसका उत्तर होगा प्रयाग को। अगला क्वेश्चन है, कर्क रेखा किन राज्यों से होकर गुजरती है? इसका उत्तर होगा राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। अगला क्वेश्चन है, कार्डेमम पहाड़ी या इलायची की पहाड़ी कहाँ स्थित है? इसका उत्तर होगा केरल में। अगला क्वेश्चन है, कावेरी जल विवाद किन राज्यों के बीच है? इसका उत्तर होगा कर्नाटक और तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ न्यूमूर द्वीप के कारण भारत का विवाद है? इसका उत्तर होगा बांग्लादेश के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? इसका उत्तर होगा कोसी नदी। अगला क्वेश्चन है, किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? इसका उत्तर होगा मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की समुद्र तटरेखा सबसे लंबी है? इसका उत्तर होगा गुजरात की। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर 1911 ईस्वी में विश्व के प्रथम हवाई डाक सेवा प्रारंभ की गई थी? इसका उत्तर होगा इलाहाबाद और नैनी के मध्य। अगला क्वेश्चन है, कोंकण रेल मार्ग किस पर्वत श्रृंखला से होकर गुजरता है? इसका उत्तर होगा पश्चिमी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोया जनजाति किन किस राज्य से संबंधित है? इसका उत्तर होगा आंध्र प्रदेश।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलकाता और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? इसका उत्तर होगा भोरघाट। अगला क्वेश्चन है, कौन सा बंदरगाह भारतीय समुद्रिक व्यापार का पूर्वी द्वार कहलाता है? इसका उत्तर होगा कोलकाता, हल्दिया। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पठार का विस्तार पाया जाता है? इसका उत्तर होगा सत्ताईस पॉइंट सात प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी बंगाल का शोक कही जाती है? बंगाल का शोक दामोदर। अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? नर्मदा नदी। अगला क्वेश्चन है, कौन सी पर्वतमाला सह्याद्री के नाम से जानी जाती है? इसका उत्तर होगा पश्चिमी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल का अनुसार सॉरी के अनुसार सबसे बड़ा जिला कौन सा है? इसका उत्तर होगा कच्छ, गुजरात में। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? सातवां स्थान। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के तीन बड़े राज्यों का क्रम क्या है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, खरीफ की फसल कौन सी है? इसका उत्तर होगा ज्वार, बाजरा, मक्का, चावल, तिल आदि। अगला क्वेश्चन है, खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? इसका उत्तर होगा सांभर झील, जो कि राजस्थान में है। अगला क्वेश्चन है, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? इसका उत्तर होगा मेघना नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? इसका उत्तर होगा गंगोत्री, उत्तराखंड। अगला क्वेश्चन है, गुजरात व महाराष्ट्र नया राज्य कब बने? इसका उत्तर होगा एक मई 1960 ईस्वी को। अगला क्वेश्चन है, गोवा राज्य का गठन कब हुआ? इसका उत्तर है 30 मई उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चमका व हलमात किस राज्य की जनजातियां हैं? इसका उत्तर होगा त्रिपुरा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य का गठन कब हुआ? इसका उत्तर होगा एक नवंबर 2000 को। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? इसका उत्तर होगा दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर का वह हिस्सा जो चीन के अधिकार में है क्या कहलाता है? इसका उत्तर होगा अक्साई चीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जायद की फसल कौन सी है? उत्तर है खरबूजा, खीरा, ककड़ी आदि। अगला क्वेश्चन है, जावर की खान किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? इसका उत्तर होगा जस्ता उत्पादन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? इसका उत्तर है जम्मू कश्मीर। अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य का निर्माण कब हुआ? इसका उत्तर होगा 15 नवंबर 2000 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, टिहरी बांध किन नदियों के संगम पर है? इसका उत्तर होगा भागीरथी और भिलांगना नदी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोडा जनजाति कहाँ पाई जाती है? इसका उत्तर होगा नीलगिरी पहाड़ियों में। अगला क्वेश्चन है, डुरंड रेखा जो भारत और अफगानिस्तान के बीच है जब निर्धारित की गई थी? इसका उत्तर होगा अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेल्टा न बनाने वाली भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? इसका उत्तर होगा नर्मदा नदी। अगला क्वेश्चन है, डॉल्फिन नोज नामक चट्टान के पीछे कौन सा बंदरगाह है? इसका उत्तर होगा विशाखापत्तनम, आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना राज्य कब बना? इसका उत्तर होगा 2 जून 2014 को। अगला क्वेश्चन है, दक्कन का पठार किन राज्यों में स्थित है? इसका उत्तर होगा महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की गंगा किस नदी को कहा जाता है? इसका उत्तर होगा कावेरी नदी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? इसका उत्तर होगा अनाईमुडी। अगला क्वेश्चन है, दक्षिणी गंगा किसे कहा जाता है? गोदावरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिणी भारत की पठारी प्रदेशों में सॉरी को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? नर्मदा नदी। अगला क्वेश्चन है, दलदली एवं ज्वार भाटा वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले वनों को क्या कहा जाता है? इसका उत्तर होगा मैंग्रोव वन। अगला क्वेश्चन है, दुग्ध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? इसका उत्तर होगा प्रथम स्थान। अगला क्वेश्चन है, दुनिया में सबसे अधिक ऊंचाई और स्थित युद्ध स्थल कौन सा है? इसका सही उत्तर होगा सियाचिन ग्लेशियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला लौह इस्पात कारखाना कब और कहाँ पर है? इसका उत्तर होगा 1875 ईस्वी, कुल्टी, पश्चिम बंगाल में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय योजना काल में लगाए गए तीन नए कारखाने कौन से थे? इसका उत्तर होगा भिलाई, दुर्गापुर एवं राउरकेला। अगला क्वेश्चन है, नकदी की फसल कौन सी है? इसका उत्तर होगा गन्ना, रबड़, तंबाकू, कपास, सूरजमुखी आदि। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा नदी जो अमरकंटक से उद्गम होती है वो किस राज्य में है? इसका उत्तर होगा मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागालैंड राज्य का गठन कब हुआ? इसका उत्तर होगा एक दिसंबर उन्नीस ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? इसका उत्तर होगा सिक्किम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासिक और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? इसका उत्तर होगा थालघाट। अगला क्वेश्चन है, निजी क्षेत्र में स्टील का कौन सा कारखाना सबसे पुराना था? इसका उत्तर होगा Tata iron and steel company T I S C O. Next question है, नीलगिरी की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? इसका उत्तर होगा तमिलनाडु, सॉरी तमिलनाडु राज्य में। अगला क्वेश्चन है, पानियान व इरूल जनजाति किस राज्य में निवास करती है? इसका उत्तर होगा तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंबन द्वीप कहाँ स्थित है? इसका उत्तर होगा मन्नार की खाड़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? इसका उत्तर होगा सोनपुर, बिहार में। अगला क्वेश्चन है, पांच नदियों की भूमि किसे कहा जाता है? पंजाब को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पालघाट दर्रा किन दो राज्यों को जोड़ता है? इसका उत्तर होगा केरल व तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? इसका उत्तर होगा गोदावरी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ली व डोलिया जनजाति किस राज्य से संबंधित है? इसका उत्तर होगा दादरा एवं नगर हवेली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और चीन की सीमा रेखा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन से है? इसका उत्तर होगा अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर एवं मिजोरम मिजोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? इसका उत्तर होगा समझौता व थार एक्सप्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा कब निर्धारित की गई थी? 15 अगस्त उन्नीस ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा का निर्धारण किसने किया? इसका सही उत्तर होगा सर सिरिल जॉन रेडक्लिफ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का उत्तर से दक्षिण तक विस्तार कितना है? इसका उत्तर होगा बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा बंदरगाह ज्वारीय है? इसका सही उत्तर होगा कांडला बंदरगाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा भू आकृति भाग प्राचीन है? इसका सही उत्तर होगा प्रायद्वीपीय पठार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य चीन, नेपाल और भूटान की सीमा को स्पर्श करता है? इसका सही उत्तर होगा सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य तीन और बांग्लादेश से घिरा है? इसका उत्तर होगा त्रिपुरा। अगला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक राज्य की सीमाओं को स्पर्श करता है? इसका उत्तर होगा उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? इसका उत्तर होगा दो पॉइंट चार दो प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, भारत का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना है? तो इसका उत्तर होगा उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर कौन सा है और यह कब शुरू हुआ? इसका उत्तर होगा अप्सरा उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? इसका उत्तर होगा गरसोप्पा या जोग जलप्रपात, कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? इसका उत्तर होगा टिहरी बांध। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? इसका सही उत्तर होगा गंगावरम बंदरगाह, आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा कैंटिलीवर पुल कौन सा है? इसका उत्तर होगा हावड़ा ब्रिज, कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा गुफा मंदिर कौन सा है और कहाँ है? इसका उत्तर होगा एलोरा, औरंगाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कौन सा है? इसका उत्तर होगा zoological gardens, Alipore. Next question है, भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? इसका सही उत्तर होगा मध्य अंडमान।
अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा म्यूजियम कौन सा है? इसका सही उत्तर होगा इंडियन म्यूजियम, कोलकाता। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? भारतीय रेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है? इसका सही उत्तर होगा Gorakhpur, UP, Uttar Pradesh. Next question है, सिक्किम राज्य का गठन कब हुआ? इसका उत्तर होगा 16 मई 1975 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेतु समुद्रम परियोजना किससे जोड़ती है? मन्नार की खाड़ी व पाक जल डमरू मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता से पहले कौन सा भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता था? इसका सही उत्तर होगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा व पंजाब नया राज्य कब बना? इसका उत्तर होगा 1 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय, हिमाचल प्रदेश राज्य का गठन कब हुआ? हिमाचल प्रदेश राज्य का गठन कब हुआ? इसका उत्तर होगा 1971 ईस्वी को। So guys, thank for watching this video. I hope video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.